Hello guys, welcome back to my YouTube channel Reena kitchen point channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं रीना और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं राजमा चावल की बहुत ही टेस्टी रेसिपी। राजमा और चावल का जो कॉम्बो है वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है इंडिया के अंदर, हम सब बहुत पसंद करते हैं। तो आज मैं उसकी एक बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी शेयर करूँगी। उम्मीद करती हूँ हमेशा की तरह आज की रेसिपी भी आपको बहुत पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आती है, रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें और Reena Kitchen Point चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। तो चलिए देखते हैं राजमा चावल बनाने की रेसिपी।
राजमा चावल जो कि इंडिया के अंदर बहुत पॉपुलर हैं, ज़्यादातर सभी लोग इसे पसंद करते हैं खाना और कहते हैं कि पंजाब के राजमा चावल जो हैं वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं नाम से कि पंजाब के राजमा की जो रेसिपी है वो बहुत टेस्टी बनती है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी राजमा चावल की रेसिपी। जी हाँ, राजमा भी और साथ में इसके साथ बनने वाले खिले खिले से चावल की रेसिपी, जो कि दोनों ही बहुत आसानी से बन जाते हैं और अगर आप एक बार इसका स्वाद चखेंगे तो आप बार बार इसे बनाना पसंद करेंगे। तो आज की जो रेसिपी है बहुत साधारण सादी है लेकिन बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ सबसे पहले हम पैन रख लेते हैं क्योंकि पहले हम बना लेते हैं चावल। तो उसके लिए मैंने डाल दिए हैं एक चम्मच देसी घी और इसे मेल्ट कर लिया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे कुछ खड़े मसाले जैसे कि साबुत जीरा, चार लौंग और सात आठ काली मिर्च, तेज पत्ता। अगर आप बड़ी इलायची है तो आप वो भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, थोड़े से काजू ऐड कर सकते हैं और या फिर मैं ऐड कर रही हूँ इसमें थोड़ी सी हरी मटर। तो जो भी आपको पसंद हो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। और जैसे ये भुन जाए ना जीरा वगैरह, तो उसके बाद हम इसमें डाल देंगे पानी। और पानी की मात्रा अच्छी खासी हम डालने वाले हैं, यानी कि आप जितने भी चावल लेंगे उसके डबल क्वांटिटी में इसमें पानी ऐड कीजिए। तो यहाँ पे मैंने चावलों को दो घंटे पहले भिगा दिया था, वो बहुत ज़रूरी है, उससे चावल बहुत अच्छे बनते हैं। और फिर अच्छे से धो के क्लीन कर लिया है। तो पानी ना अच्छे से उबल चुका है, इसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं। तो जितने भी चावल लें उसके तीन गुना पानी आप इसमें डाल दीजिए, ऐड कर दीजिए। और जैसे ही इसमें उबाल आ जाए उसके बाद ही चावल ऐड करिए। उबाल आने से पहले चावल को नहीं ऐड करिएगा, नहीं तो वो खिले खिले नहीं बनेंगे, चिपक जाएंगे। तो इसलिए जब उबाल आ जाए अच्छे से उसके बाद इसमें आप चावल को डालिए और फिर इसको बीच में हल्का हल्का चलाते रहिए और इसमें जल्दी ही उबाल आ जाता है, यानी कि चावल जो है ना बहुत जल्दी बन जाते हैं। जैसे आपको लगे चावल फूलने लगे हैं, चावल थोड़े से उछल कूद कर रहे हैं, तो इसका मतलब होता है कि चावल अच्छे से बन चुके हैं। तो उसको चेक करने के लिए जब आपको चावल बने हुए लगे तो थोड़ा सा उसे हमें हिला के देख लेना चाहिए और उसके बाद हाथ से मसल के कि वो गले हैं या नहीं। तो मैं भी एक चावल को चेक कर लेती हूँ कि अभी वो अच्छे से तैयार हुए या नहीं, क्योंकि गर्म है तो बहुत ही केयरफुली इसे करना है।
और अगर आपको लगे कि चावल बन चुके हैं तो यहाँ पर हम गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं। बस इतना ही हमें पकाना है, क्योंकि ज़्यादा कुक नहीं करना है, ओवर कुक मत करिएगा। तो यहाँ पे मैंने इसे छानने के लिए एक छन्नी ली है और नीचे पानी निकलेगा तो उसके लिए एक बड़ा भिगोना। तो यहाँ पे मैं चावल को इसके अंदर डाल देती हूँ छन्नी के, और जिससे कि सारा एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। और अब इसे थोड़ी देर के लिए आप ढक के ज़रूर रखिएगा। तो यहाँ शुरू कर लेते हैं राजमा बनाना, जिसके लिए एक पेस्ट तैयार करते हैं और उसके लिए हमने यहाँ पे लिए हैं प्याज। तो मैं यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ की प्याज ले रही हूँ, तीन से चार हरी मिर्च और साथ में हम इसमें लेंगे अदरक और लहसुन। लहसुन के साथ साथ कली ले सकते हैं आप, छोटा सा अदरक का टुकड़ा, और बस इसे बिना पानी डाले थोड़ा सा दरदरा पीसिएगा, क्योंकि ज़्यादा जो फाइन पेस्ट होता है ना वो गायब सा हो जाता है राजमे के अंदर जाके। तो अगर वो थोड़ा सा दरदरा होगा तो जो ग्रेवी बनेगी वो बहुत स्वादिष्ट बनती है, खाने में भी और देखने में भी। तो ये देखिए अच्छे से ये पिस चुका है जिस तरीके का हमें चाहिए था। तो यहाँ पे दरदरा पिस चुका है और मिर्च की वजह से बिल्कुल जो पेस्ट है वो हरा बन चुका है, हरा हो चुका है। अच्छा, वैसे आप मिर्च चाहते हैं तो टमाटर में भी पीस सकते हैं, लेकिन इसमें ही क्यों पीसी गई है प्याज के साथ, क्योंकि जो मिर्च अदरक का जो फ्लेवर आता है ना वो प्याज के साथ बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे फिर से हम इसे ऑन कर लेते हैं गैस को और इस पर रखते हैं कढ़ाई राजमा बनाने के लिए। और अब इसमें डालेंगे हम तेल। तो यहाँ पे मैंने डाल दिए हैं दो चमचे तेल और इसमें डाल दूँगी मैं एक चौथाई चम्मच अजवाइन। जी हाँ, राजमे में अजवाइन डालिए और साथ में एक चौथाई चम्मच खड़ा जीरा यानी कि साबुत जीरा। ये दोनों ही अच्छे से चटक जाएंगे। तो इसके बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे प्याज का पेस्ट जो हमने तैयार करा है और इसे अच्छे से मिक्स करके हमें भूनना है, चलाना है। तो यहाँ पे इसे हम अच्छे से भून लेंगे जब तक ये बिल्कुल अच्छे से ब्राउन नहीं हो जाता, बिल्कुल अच्छे से ये भुन नहीं जाता, क्योंकि प्याज का पेस्ट जितना अच्छे से भुनता है ना उतना ही ज़्यादा टेस्टी खाना बनता है, क्योंकि मेन खाने का जो बेस है वो उसकी मसाला होता है। और इसमें हमने डाल दी है हींग और साथ में ही जो ग्रेवी के लिए हमें टमाटर तैयार करने हैं तो हम यहाँ पर ले रहे हैं, अगर आप तीन प्याज ले रहे हैं मीडियम साइज़ की तो तीन बड़े साइज़ के टमाटर लीजिए, यानी कि प्याज से एक टमाटर एक्स्ट्रा, तभी राजमा जो है ना उसका जो बैलेंस बनता है मसाले का वो तभी स्वादिष्ट लगता है। तो यहाँ पे मैं टमाटरों को अच्छे से पीस रही हूँ, इसके हमें एकदम फाइन प्योरी बनाना है। इसके बाद मसाला भी चेक कर लेते हैं तो वो भी अच्छे से भुनने लग रहा है, लगभग भुन चुका है। तो इसमें हम अब जो है सूखे मसाले ऐड कर लेते हैं। देखिए प्याज अच्छे से ब्राउन हो चुकी है। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कलर अच्छा है, थोड़ा सा तीखी वाली मिर्च क्योंकि हरी मिर्च ऑलरेडी डाली हुई है, हल्दी पाउडर, और अब इसके साथ डाल देते हैं धनिया पाउडर। बाकी का जो मसाला है वो हम बाद में ऐड करेंगे। साथ में नमक डालेंगे। बाकी के मसाले से मेरा मतलब है Rajma masala हम बाद में ऐड करेंगे। यहाँ पर हम नमक डाल देते हैं और मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। नमक अभी हमने थोड़ा ही डाला है क्योंकि राजमा को जब उबालते हैं ना उस टाइम भी नमक जाता है, तो यहाँ पे भी थोड़ा डाला है, बाद में मैं ग्रेवी के अंदर नमक ऐड कर दूँगी। और इसे अच्छे से भूनेंगे, अच्छे से चलाते हुए इसे पका लेंगे। तो यहाँ पे मैं इसको जब ये लगे कि बिल्कुल अच्छे से मसाला भुन चुका है, अच्छे से पक चुका है, तब उसके बाद हम यहाँ पर डाल लेते हैं टमाटर की प्योरे। तो टमाटर की प्योरे जब कश्मीरी लाल मिर्च ऑलरेडी इसमें डली हुई है तो जो प्योरे है उसको डलने के बाद इसका कलर जो है वो बहुत अच्छा आ जाता है, बहुत ही अच्छा चेंज हो जाता है। वैसे तो राजमा जब उबलता है उसके बाद राजमे का कलर ऑटोमेटिक ही ब्लैक सा डार्क सा हो जाता है, लेकिन जब अगर मसाला भी बहुत अच्छे से तैयार हो तो जो राजमा ऑयल छोड़ता है वो भी बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे मैं इसे मिक्स करके अब मैं इसको ढक के रख देती हूँ जिससे कि मसाला अच्छे से पक जाए, अच्छे से तेल वगैरह छोड़ दे। और जो राजमा हमने उबाला हुआ है कुकर में उसको अच्छे से मैश करेंगे, क्योंकि उसमें से ना थोड़ा पार्ट मैश हो जाना चाहिए। चाहे तो आप कम कुकर के अंदर दबा दबा के प्रेस करके मैश कर लीजिए, या फिर आप थोड़े से राजमा को निकाल के मिक्सी के अंदर डालकर उसे भी आप घुमा सकते हैं, तो वो भी एक थोड़ा सा पार्ट जो है पेस्ट का तैयार हो जाएगा। उससे होगा क्या, जो राजमा है ना उसकी ग्रेवी में राजमा का फील बहुत अच्छा आता है, बहुत ही गाढ़ी ग्रेवी बन के तैयार होती है। तो यहाँ पे मसाला हमारा अच्छे से बिल्कुल तैयार हो चुका है और उधर राजमा भी हमने अच्छे से तैयार कर लिया है, थोड़ा बहुत मसल लिया है उसके अंदर। तो अब इसे ट्रांसफ़र कर देते हैं कढ़ाई के अंदर। और यहाँ पे इसको डालने के बाद अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे, देखेंगे, चेक करेंगे ग्रेवी कितनी है, क्योंकि अगर ग्रेवी कम है, ज़्यादातर राजमा चावल के साथ खाया जाता है, तो उसके लिए हमें थोड़ा सा पानी अलग से और ऐड करना होगा। तो यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग आप पानी इसके अंदर ऐड कर दीजिए, जितना भी आपको कम ज़्यादा लगे। तो मुझे कम लगा, मैंने थोड़ा सा और पानी ऐड कर दिया है। और उसके बाद देखिए हम यहाँ पर डाल देते हैं इसमें Rajma masala और थोड़ा सा नमक। तो ये सब चीज़ें, क्योंकि नमक तीन बार गया है इसलिए थोड़ा थोड़ा करके ही मैंने ऐड करा है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और बस इसे चलाते रहिए। इसके बाद हम इसे ढक देंगे और ढक के इसे छोड़ देंगे चार से पाँच मिनट के लिए, जिससे कि मसाला और ग्रेवी जो है बहुत बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हो जाए। और जैसे ही पाँच मिनट हो जाएंगे तो आप हटा के इसकी लीड को, ढक्कन को चेक कर सकते हैं। ऑयल सेपरेट हो जाना चाहिए। ऑयल ऊपर आ चुका है किनारों पर, यानी कि राजमा बिल्कुल परफेक्टली बन के तैयार है। तो ये राजमा बहुत अच्छे से तैयार हो गए हैं। चावल भी हमने पहले ही तैयार कर लिए थे, तो चलिए इन्हें सर्व करना शुरू करते हैं। तो प्लेट हटाते हैं, चावल देखते हैं। तो चावलों को कम से कम पाँच मिनट के लिए ढक के ज़रूर रखिएगा। और चावल को ना जब भी आप इस बनाते हैं तो उसको आप पूरा हंड्रेड परसेंट मत कुक कीजिए, कम से कम एट्टी परसेंट कुक कीजिए, क्योंकि जब हम इसे ढक के रखते हैं तो ट्वेंटी परसेंट तब कुक हो जाते हैं और ये इस प्रोसेस से बहुत ही खिले खिले और बहुत ही सेपरेट बनते हैं।
तो चावल को बनाना बहुत ही आसान है और ये जो चावल कहते हैं ना, कुकर वाले चावल जब कुकर में बनाते हैं उससे ये वाले ज़्यादा हेल्दी होते हैं, नुकसान नहीं देते। तो यहाँ पे चावल अच्छे से तैयार हैं, राजमा को भी सर्व कर लेते हैं जो कि बहुत ही टेस्टी बना है। चावल और राजमा का कॉम्बिनेशन बहुत पॉपुलर है, बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। मुझे पर्सनली राजमा चावल ही पसंद है। वैसे राजमा को रोटी वगैरह के साथ भी सर्व कर लेते हैं, लेकिन अगर आप राजमा चावल के साथ खाएंगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और हम इंडियंस का, ख़ासतौर से गर्ल्स का ये फेवरेट होता है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए राजमा को बहुत ही सिंपल इजी तरीके से बनाने में, जो कि बहुत टेस्टी लगता है। बस छोटे छोटे टिप्स हैं जिन्हें आप ध्यान रखिए और बनाइए बहुत ही टेस्टी राजमा चावल की रेसिपी। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आए, राजमा चावल की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें और Reena Kitchen Point चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। तो चलिए फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए।